चार अक्टूबर को हिंगना पुलिस थाना अंतर्गत एक दुष्कर्म की घटना आगे आई थी, जहां निकटतम इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ रही छात्रा के साथ एक अज्ञात अपराधी ने कुल्हाड़ी के नोक पर जंगल में घसीटते हुए दुष्कर्म किया। इस मामले की गुत्थी सुलझ चुकी है और मामले का आरोपी पुलिस हिरासत में है। आइए जानते हैं विस्तार से। चार अक्टूबर की सुबह पीड़िता अपने गांव से हॉस्टल की ओर जा रही थी। उसी बीच हिंगना पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले जंगली इलाके से गुजरते समय कोई अज्ञात व्यक्ति उसे कुल्हाड़ी की नोक पर डर दिखाते हुए निकटतम जंगल में ले गया और उसके साथ दुष्कर्म किया। इस मामले से पूरी तरह प्रशासन और स्थानीय क्षेत्र में हड़कंप मच गया था। पीड़िता को स्थानीय अस्पताल में भर्ती किया गया और जब वह स्वस्थ हुई तो पीड़िता ने संबंधित अपराधी का वर्णन बताया, जिसके संज्ञान पर अपराधी का स्केच बनाते हुए पाँच लाख का इनाम भी जानकारी देने वालों के लिए घोषित किया गया। लेकिन मामले ने कुछ अलग ही मोड़ लिया। दरअसल बेलतरोड़ी पुलिस थाना अंतर्गत एक महिला ने किसी अज्ञात की शिकायत दर्ज कराई थी, जो संबंधित महिला का पीछा कर रहा था। महिला की शिकायत के संज्ञान पर जब बीट मार्शल ने कार्रवाई की तो अपराधी को हिरासत में लिया गया। जब पूरे मामले की निशात की गई तो आरोपी का कनेक्शन और पीड़िता द्वारा दी गई जानकारी पर अपराधी की पहचान की गई है। सूत्रों के हवाले अपराधी गोंडवाना नगर बुट्टीबोरी का निवासी है, जिसका नाम तेईस वर्षीय प्रफुल्ल और रमेश पराते बताया जा रहा है। लेकिन जब इस विषय में पत्र परिषद का आयोजन किया गया, उस समय पुलिस आयुक्त ने मामले को संवेदनशील बताते हुए अधिक जानकारी देने से मना किया। लेकिन इस वक्त पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने जानकारी दी कि पीड़िता का अपराधी से किसी भी रूप से संबंध नहीं है।
ये हिंगना में जो एक रेप का केस रजिस्टर हुआ था चार तारीख को, उसकी इन्वेस्टिगेशन पुलिस के द्वारा बहुत ही युद्ध पात्री पे की जा रही थी। लोकल पुलिस, जोनल पुलिस और क्राइम ब्रांच, इसके दो तीनों के पथक साइबर क्राइम के, साइबर सेल के मदद से इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। अभी मैं सिर्फ इतना ही बताना चाहूँगा कि ये केस डिटेक्ट हो गया है, आरोपी हमारे ताबे में है, जो भी लीगल कायदेशीर प्रक्रिया है वो की जा रही है। इसमें आरोपी का फिरियादी के साथ पहले की कोई भी किसी प्रकार की कोई जान पहचान नहीं थी और इस केस में इसकी सेंसिटिविटी को ध्यान में रखते हुए और एविडेंशियरी वैल्यू इस पूरे इन्वेस्टिगेशन को असेस करने के मद्देनज़र अभी फ़िलहाल इस विषय पे इससे ज़्यादा नहीं बोली, बो, बो, बोला जा सकता है। एक या दो दिन में इसके बारे में आपको डिटेल माहिती दी जाएगी। मैं जैसा बताया, अभी इस केस में इससे ज़्यादा बताना योग्य नहीं होगा, क्योंकि ये फाइनली केस के केस को लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंचाने में इससे बाधा उत्पन्न हो सकती है, इसलिए कुछ मैंडेटेड प्रक्रिया है उसको पहले पूरी की जाएगी और उसके बाद हम आपको इसके बारे में जानकारी देंगे। नहीं, आरोपी की विमेन रिलेटेड ऑफेंसेस में पहले कोई पार्श्वभूमि नहीं है। एक उसके ऊपर चोरी का गुना दो साल पुराना ज़रूर है। इसके बारे में हमने बताया आपको, डिटेल माहिती आपको एक से दो दिन में कल या परसों दी जाएगी।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे, BCN news nagpur.